क्या है जो वो कहना चाते हैं लेकिन कहने ही पा रहे हैं ये रहेगा आज का टॉपिक कलेक्टिव रीडिंग रहेगा टारो में से पांच कार्ड लेंगे और औरेकल में से दस कार्ड शुरुबात करते हैं टारो से अल्री मैंने कार्ड शब्ल करके रखे हैं क्याब करते हैं तुर भिस DAY ये करें तो दो प्लेग मोई टोटिम दो गैह कर्यों चार और ये में गफिकापंच कर पार रहे दो टीसम प्लीसे धाया थे तो जिस हो कर्दक्छल एजब्ससिएौख ऑम रहे दो जख़़ करते हैं यह को प्ल शुरुब्सा वरे डो तो और प्ल एक, दो, टी, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, और यह होगे, दस, एक, अलाव मेसेज, भी देख लेते हैं, यह रहा, मेसेज, तो यह मिलते कार्ड, देखते हैं, पहला ही कार्ड है, डेवल कार्ड, तो काफी जादा पैशनेट थिंकिंग चल रही है, बहुत जादा आपके प्यार में तड़प रहे हैं, जैसे यहां पे आप देख सकते एक वायर है, तो ऐसे आपके प्यार में और्मोस चल रहे हैं, और यह पैशनेट फीलिंग से, काफी जादा, तो पैशन तभी इनसान फील करता है, जब उसे सेक्शुल थोड़ा सा कुछ आट्रेक्शन हो, तो इस परसन के दल में आपके लिए काफी जादा आट्रेक्शन है, और वो क्यूं है, क्योंकि यह आप से कहीं नगए, ऐसे एमोशनल लेवल पर कनेक्ट हो चुके है मतलब आपसे बात हो या ना हो, या आपके बारे में सोच ने रहते हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस डेवल का जो चहरा है, वो भी सोच में डूबा हुआ है, तो यह परसन काफी जादा आपके बारे में सोच ने हैं, शायद यह आपको कभी वो बता नहीं पा और आप इनके contact में हो या ना हो फिर भी ये आपके बारे में बहुत सोचते हैं, शायद खुद से भी ज्यादा सोचते हैं, मतलब खुद की जिन्दगी को लेके इतना नहीं सोचते होंगे, जितना वो आपके बारे में सोचते हैं, नेक्स्ट है डेथ तो शायद आप दोनों के रिष्टे में कुछ एंडिंग और बिगिनिंग भी हुई है तो अगर पास रिलेशन मतलब पिछले कुछ दिनों में कुछ प्रॉब्लम चल रही थी रिलेशन्शिप में तो ये परसन आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग करना च जैसे यहां पर रॉष्णी में अंधेरी की कोई जगह नहीं होती तो वह रॉष्णी अपना अस्तित्व दिखा देती वैसे ही इस परसन को आपके प्यार को लेके उनके दल में क्या फीलिंग से यह समझ आया है इसलिए वह इस अंधेरे से निकलना चाहते उनके दिल के अं पेडरेशल यह अंधेरे से पर जब दूखवाई निकलुष उनके प्याएव घ्रेशल के दुखकेवाद करने डूसकी के रहे चैहिए अंधेरे सब्सक्राइज जा जन्युष्य है जब अकेले होते हैं चैट्नीस की एनरजी में वह अपने आपको पाते हैं जैसे मेरी अब कुछ है ही नहीं, सब कुछ बिखर गया है, सब कुछ तूटा-फूटा हो गया, ऐसा इस तरह की sadness की energy में खुद को पाते हैं, शायद थोड़ा सा depression भी ये पील करने हैं, लेकिन जब भी वो आपके बारे में सोचते हैं, तो कहीं न कहीं, उन्हें मन चाहिए जिंदगी न connected है, because this person, वैसे ही आप दोनों को भी जिस बात ने जोड़ के रखा है, वो है प्यार, तो ये परसन भले ही आपके contact में नहीं है, आप दोनों एक शहर में भी नहीं रहते होंगे, लेकिन आप दोनों के भी दिल में जो ज़स्बात है, वो ज़स्बात आज भी ये फील कर पा या पर आक्विडिस, तो कम्मुनिकेशन तो करना है उन्हें, लेकिन ऐसा कम्मुनिकेशन चाहते हैं, जिसमें कोई बहस नहों, कोई तूटू में में नहों, कोई पास्ट इशूस नहों, सब कुछ पीसफूल हो, जैसे यहां पर फ्लावर्स भी दिख रहे हैं, और ग्रीन कलर भी काफी जाता है, तो ग्रीन कलर रिप्रेजन करता है हाट चक्र को, और ये रेड कलर की जो फ्लावर से वो रिप्रेजन करते हैं, इनके दिल के जजबात को, तो ये परसन अपने दिल की बाते आप से शेयर करना चाहते हैं, लेकिन वो सोच रहे हैं कि, क्या आप वो दिरेक्शन उन्होंने जिन्दगी में चुना, वो उनके लिए सही डिरेक्शन नहीं है, शायब इसलिए ये न्यू बिगिनिंग का कार्ड हमें आया, कि ये बॉसन आपके साथ एक न्यू बिगिनिंग करना चाहते है, तो इनका जो मकसद है, वो अब इनके सामने क्लियर हो ग करियर को लिए कि ये परसन कापी साथा कॉंशियस हो, या फिर प्राक्टिकल वाइंडेड भी थे, लेकिन अब उन्हें समझ में आ गया है कि प्यार के बिना इंसान पैसा होते हुए भी खुश नहीं रह समता, शाटिंग डाउं, मेभी इस परसन ने अपने आपको आप से दूर रखा था, नो कम्मिनिकेशन जोन में रखा था, बातचित बंद कर दी थी, और ये क्यों था, क्योंकि उन्हें जिन्दगी में सही डिरेक्शन कौन सा चाहिए, ये समझ में नहीं आ रहा था, तो जान भूज के इन्होंने नहीं किया है, वो कन्फ्यूजन की एनरजी होता है, और शायद ये ही सब बाते हैं, जो आप से कहना चाहते, लेकिन कहन पाते, टेकिंग आक्शन, टाइट नाव, शायद वो अपनी जिन्दगी को बहतर में बनाने के लिए कुछ अक्शन लेना चाहते है, ले भी रह चाहते है, जैसे यहां पे subscribers समय का काड आगर हम द और ऐसी शायद action ये person ले रहे हैं, मतलब शायद उन्होंने अपने आपको रोक लिया है, wrong direction में जाने से और शायद वो आपकी तरफ बढ़ते चले जा रहे है, unconditional love, तो अब इन्हें एहसास हो रहा है कि शायद आपने तो इन से प्यार किया ही है, लेकिन इस person के दिल में भी past actions के बारे में सोचते रहते हैं, ego ऐसा होता है कि जो प्यार को भी हराने की कोशिश करता रहता है, लेकिन जहाँ पे प्यार सच्छा होता है, unconditional होता है, वहाँ पे after all जीत प्यार की ही होती है, और यही ऐसास शायद इस person को अब हो रहा है, इस वज़े से उनके ego के सामने, उन के दिल अब उन्हें बता रहा है कि वह अनकर्डिशनल प्यार करता है आप से, the chaos, एक तूफान समझा हुआ है, उनके दिल और दिमाग के अंदर, यह तो पहले ही कार्ट में हमने देखा ही था, यह person बिलकुल भी शांत नहीं है, इस तरह का उनके जजबातों का हाल है कि वह अपने ही अंदर, अंदर मतलब जल रहे है जैसे आपके प्यार में, तो इस तरह का chaos है और इस chaos से वह निकलना चाहते है, शायद इसलिए यह new beginning का कार्ड हमने देखा, आप से अंदा, तो काफी शायद ups and downs चल रहे है इस person के life में, या फिर हो सकता है कि आप से जब से दूरि message क्या है, I love you because you can talk to me for hours and never get bored with me, तो इस person को अब जाके कहीं, यह एहसास हो गया है, कि वो continuously शायद आप से बाते करते रहते थे घंटों तक बाते होती थी, लेकिन कभी भी आपने उन्हें जरावी नहीं रुका और यह क्यों हुआ, क्योंकि आपने अपना वक्त दिया उनको, उनके problems, उनके हालात समझने की कोशिश की, और जब अब इस person की जंदगी में ups and down आ रहे हैं, तो शायद उनकी side में ऐसा कोई भी नहीं है, जो उनकी बात को समझे, सुने, या फिर उनको एक दिलासा दे कि don't worry, तुमें इस problem से निकल जाओगे, या निकल जाओगे, और तब उन्हें एहसास हो रहा है, कि आपके साथ उनका जो discussion होता था, जो भी वक्त उन्होंने बिताया आपके साथ, वो कितना कीमती था, शायद इसी वज़े से आप उन्हीं unconditional love की कीमत समझ में आ गई है, और शायद यही बात वो आपसे करना जाते है, ये था ready, मिलते हैं नेक्स प्रस्टिटिंग में तिल दन तेक्वेर